हाय गाइस, कैसे हैं आप सभी लोग? I hope अच्छे होंगे। और आज की इस वीडियो में देखेंगे बीएससी फर्स्ट जो फ़र्स्ट सेमेस्टर है केमिस्ट्री के पेपर की बात करेंगे। और केमिस्ट्री के पेपर का नाम हो जाएगा फंडामेंटल्स ऑफ केमिस्ट्री। आपको ये पता होगा कि आपका जो पेपर होगा सेमेस्टर बाई वो 2022 में होगा, जनवरी में लगभग में आपका पेपर होगा सेमेस्टर का। सभी छात्रों से कहना चाहूँगा, आप यूपी के किसी भी यूनिवर्सिटी से हैं, चाहे आप एमजीपीआरयू से हो, मेरठ यूनिवर्सिटी से हो, आगरा से हो, कानपुर यूनिवर्सिटी से हो, वीर बहादुर सिंह पूर्वांचल यूनिवर्सिटी से हो, बल्लिया यूनिवर्सिटी से, गोरखपुर, लखनऊ, किसी भी यूनिवर्सिटी से हैं आप यूपी की, सेमेस्टर बाई एग्ज़ाम सबका एक जैसा है, किसी का चेंज नहीं है, याद रखना सिलेबस सबका सेम है। तो सभी छात्रों से कहना चाहूँगा, बीएससी के जितने भी छात्र हैं, केमिस्ट्री, जूलॉजी, बॉटनी, फिजिक्स, सभी के हम आपको नोट्स भी देंगे, आप नोट्स भी डाउनलोड कर पाएंगे जो हम इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दे रहे हैं। ये नोट्स का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, लेकिन अभी तक नोट्स नहीं बनाए, दो या तीन दिन में नोट्स बन जाएगा। लेकिन हाँ, आज कितनी तारीख है आप पता है, आज 21 दिसंबर है, ठीक। और मैं आपको 23 दिसंबर, मतलब कि तीन दिन, 23 तारीख तक आपके ये इसका लिंक इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। इस वीडियो को दोबारा 23 दिसंबर को देखेंगे 2021 में 23 दिसंबर को, तो आप उसके बाद देख रहे हैं 23 से 24 तारीख को देख रहे हैं, 24 दिसंबर को या 25 दिसंबर को देख रहे हैं इस वीडियो को, तो आपको सीधे लिंक पर टच करना है, नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे रखा है, उस पर आपको डाउनलोड हो जाएगी आपकी पीडीएफ, ठीक है। आप पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं, या फिर हम उस उसका हम ऐप भी बना देंगे, मतलब कि ऐप Play Store पर पब्लिश कर देंगे, Play Store से भी आप डाउनलोड कर पाएंगे, कोई इशू नहीं है। आप जिससे चाहो ऐप के द्वारा पढ़ना चाहते हैं ऐप के द्वारा पढ़ सकते हैं, उसकी पीडीएफ को आप किसी भी कैफ़े पे निकलवा सकते हैं, उसको पढ़ सकते हैं, कोई इशू नहीं है। एक पीडीएफ आपको मिलेगी, जो पीडीएफ लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दूंगा वो पीडीएफ होगी। और एक, एक लिंक और दे रखा है जिसमें लिखा है ऑल ऐप डाउनलोड, ठीक है, उस पर टच करेंगे तो हमारे सारे ऐप खुल जाएंगे जो आपके नोट्स से रिलेटेड होंगे या फिर सेमेस्टर वाइज, ईयर वाइज सभी से रिलेटेड होंगे। आप जो चाहे ऐप भी डाउनलोड कर सकते हैं, ऐप से आपसे पढ़ सकते हैं, उस पीडीएफ को डाउनलोड नहीं कर पाओगे। लेकिन क्या होगा, जो हमारा लिंक दे रखा है पीडीएफ वाला, उस पर टच करोगे तो पीडीएफ थोड़ा पेमेंट ज़रूर देना पड़ेगा। पेमेंट मान लीजिए टू फाइव या टू नाइन देना पड़ेगा, मतलब ट्वेंटी नाइन रुपीज़ लगभग, तीस रुपये लगभग देने पड़ेंगे आपको, उनतीस तीस रुपये एक पीडीएफ के देने पड़ेंगे। आप उसको डाउनलोड करके आराम से पढ़ सकते हैं, कोई ज़्यादा नहीं होता यार, उनतीस तीस रुपये आप आसानी से दे सकते हैं। आप किसी भी कैफ़े पे जाकर निकलवा लीजिए, नोट्स को पढ़िए अच्छे तरीके से, ठीक है, कोई इशू नहीं है। तो या फिर आप फ्री वाला लेना चाहते हैं, फ्री में तो हम आपको ऐप दे रहे हैं, आप ऐप में फ्री में पढ़िए, कोई इशू नहीं है। हम हर तरीके से आपकी सुविधा कर रहे हैं, कोई इशू नहीं है। लेकिन हाँ, 2022 में जो आने वाले क्वेश्चन हैं उन पर टिक लगा लो, ये सेमेस्टर का है, फ़र्स्ट सेमेस्टर की बात कर रहा हूँ केमिस्ट्री के, fundamentals of chemistry. First semester में हमें क्या-क्या पढ़ना है और पेपर देने, बस इससे बाहर कुछ नहीं आएगा, इससे बाहर कुछ नहीं आएगा। 85% एग्जाम में आपके यहाँ से आने वाला है। बस Paper Hacker यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लो और साथ में अभी तक आपने BSc paper hacker YouTube channel को सब्सक्राइब नहीं किया है, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। केवल बीएससी की वीडियो वहाँ आपको मिलती है, तो चैनल को वहाँ भी सब्सक्राइब कर लो। पहला क्वेश्चन पर टिक लगाएंगे सभी लोग। जो क्वेश्चन आप देखिए, आपके नोट्स है आपके पास तो उस नोट्स से पढ़िए, यदि आपके पास नोट्स नहीं है तो हमारा नोट्स डाउनलोड कर लीजिए, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। इस वीडियो को देखने की जरूरत नहीं पड़ेगी, वहीं आप सारे कुछ पढ़ लीजिए। देखिए ये क्या है, लेकिन आपके पास नोट्स है तो हम आपको बता रहे हैं कौन-कौन से क्वेश्चन आपको पढ़ना है, कौन से नहीं पढ़ना है। देखिए hydrogen bond is most important है, इसको आप पढ़ के जाएंगे। हाइड्रोजन बॉन्ड क्या होता है, उसके गुण के बारे में, उसके इफेक्ट के बारे में, प्रभाव के बारे में, उनके प्रकार, हाइड्रोजन बॉन्ड के प्रकार कितने होते हैं और हाइड्रोजन बॉन्ड सिद्धांत क्या होता है, आप इसको पढ़ेंगे। इतना मोस्ट इंपोर्टेंट है। एक आता है बैलेंस बॉन्ड थ्योरी, एक आता है मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल थ्योरी एमओटी जिसे कहते हैं, एक होता है वीबीटी। इन दोनों को अच्छी तरीके से पढ़ेंगे। जो एमओटी आप देख रहे हैं वो नीचे मैंने दिया है, देखो ये दे रखा है आणविक कक्षीय एमओटी थ्योरी जो होता है, जिसमें सिग्मा और पाई बंधों के बारे में, बॉन्डों के बारे में बोला जाता है। तो ये दोनों बॉन्ड इज मोस्ट इंपोर्टेंट है, दोनों थ्योरी, एक एमओटी और बीबीटी इज मोस्ट इंपोर्टेंट है, इसको पढ़ के जाना है। और सिग्मा और पाई बॉन्ड का निर्माण कैसे होता है, इन दोनों में अंतर, सिग्मा और पाई बॉन्डों में अंतर पूछ लेता है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है बेटा, इसको पढ़ के जाएंगे। जब हम मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल थ्योरी को पढ़ेंगे तो उसमें oxygen, hydrogen, helium, nitrogen, CO two, O two, इनके बॉन्ड ऑर्डर के बारे में पूछता है हमसे। तो इनके बॉन्ड ऑर्डर के बारे में देख लेना, हमने वीडियो बना के डाल रखी है, आप किस प्रकार से निकाले जाते हैं बॉन्ड ऑर्डर, वो आप आसानी से। एक ये क्वेश्चन बहुत ज़्यादा पूछा जाता है, पॉपुलर है, इस क्वेश्चन को आप याद करके जाइए। इसे कहते हैं वंडर वाल्स बल फोर्स जो होता है, वंडर वाल्स फोर्स होता है, इस पर टिप्पणी लिखने की आती है, वो भी शॉर्ट में आपसे पूछता है। इसके ऊपर हम सारे वीडियो भी बना देंगे, लेकिन हाँ आप हमारे नोट्स को ज़रूर डाउनलोड कर लीजिए। नोट्स, नोट्स का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है, पीडीएफ का, ठीक है, पीडीएफ का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है, आप डाउनलोड कर लीजिए बस, और किसी भी कैफे में जाकर निकलवा लीजिए और अच्छे तरीके से पढ़ाई करिए। नेक्स्ट क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंस होता है। देखिए ये जो आप देख रहे हैं B S E P R theory, जिसे कहते हैं संयोजी कोश इलेक्ट्रॉन युग्म प्रतिकर्षण सिद्धांत, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, आप इसको पढ़ के जाएंगे। एक आपसे पूछता है आवर्त सारणी के नियम। आवर्त सारणी के नियम तो आप जानते ही होंगे, आपने हाई स्कूल, अपने इंटर में पढ़े हैं, हाई स्कूल में पढ़े हैं। परमाणु त्रिज्या क्या होती है, आयनिक त्रिज्या क्या होती है, इसकी सबकी परिभाषा आपने पढ़ी होगी। आयनिक त्रिज्या, परमाणु त्रिज्या, आवर्त, आवर्त सारणी के नियम के बारे में आप इनको सबको पढ़ के जाएंगे। और नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछता है इलेक्ट्रॉन बंधुता क्या होती है और इससे प्रभाव डालने वाले कारक कौन-कौन से होते हैं, और साथ ही साथ विद्युत ऋणकता क्या होती है, इसके बारे में दोनों अच्छे तरीके से याद करके जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन पर टिक लगाएंगे बेटा।
हाइब्रिडाइजेशन क्या होता है, संकरण, जैसे एसपी संकरण, एसपी टू संकरण, एसपी थ्री संकरण कहते हैं, ठीक है, ये क्या होता है। और प्रेरित प्रेरित, प्रेरित कह सकते हैं, प्रेरक इफेक्ट क्या होता है, इसको आप देख के जाएंगे। और एक होता है बेंजाइन बनाने की विधि, बेंजाइन बनाने की विधि और कार्बन बनाने की विधि, ये बहुत ज़्यादा पूछता है। और नाइट्रोन बनाने की विधि भी पूछता है, तो आप लेकिन दो याद कर लोगे तो भी आपके एग्जाम में काफ़ी इंपॉर्टेंट है, कार्बन बनाने की विधि और बेंजाइन बनाने की विधि, इसको अच्छी तरीके से याद कर लेना है। नेक्स्ट क्वेश्चन आप कौन से याद करेंगे, प्रकाशीय समन्वयता बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, जिसे कहते हैं, ठीक है। तो प्रकाशीय समन्वयता के लिए और त्रिविमीय समन्वयता ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है, इनको आप अच्छे तरीके से याद करके जाएंगे। प्रकाशीय समन्वयता आर एस प्रणाली भी पूछ लेता है कभी कभी, आर एस प्रणाली बताइए प्रकाशीय समन्वयता की, तो ये आप ऑप्टिकल जिसे कहते हैं उसको अच्छे तरीके से याद करके जाएंगे, ठीक है। तो ऑप्टिकल आइसोमेरिज्म बोलते हैं, इसके आर एस प्रणाली के बारे में पूछता है, त्रिविमीय समन्वयता क्या होती है और ज्योतिर्मीय समन्वयता क्या होती है, इन तीनों समन्वयताओं के बारे में पढ़ लेना बहुत इंपॉर्टेंट है। ये क्वेश्चन लॉन्ग में आपसे बनेगा, ये क्वेश्चन आपसे लॉन्ग में बनेगा, अच्छी तरीके से पढ़ लेंगे। लैक्टिक अम्ल और टार्टरिक अम्ल, इन दो के बारे में बताऊंगा कि इन दोनों को अच्छी तरीके से पढ़ लेना। लैक्टिक अम्ल और टार्टरिक अम्ल क्या होता है, इसके बनाने की विधि अच्छी तरीके से पढ़ लेना है। उसके बाद में आता है फजान्स नियम के बारे में, फजान रूल जिसे कहते हैं, इसको पढ़ लेना है। निरक्षेप कह सकते हैं, निरक्षेप जो निरपेक्ष जो विन्यास होता है उसके बारे में अच्छे तरीके से पढ़ लेंगे, ठीक है। आप इसको, इसको छोड़ दीजिए, इसको, इसको पढ़ने की जरूरत नहीं है, इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन जो बोल रहा हूँ उनको अच्छे तरीके से पढ़ लेना है। उसके बाद में ये क्वेश्चन, यहाँ से एक क्वेश्चन बनता है कंप्यूटर के बारे में। कंप्यूटर क्या होता है, कंप्यूटर की परिभाषा क्या होती है, प्रोग्राम संचालक क्या होते हैं, निवेश मतलब इनपुट डिवाइस क्या होती हैं, उनका कंप्यूटर का यूज़ कहाँ किया जाता है, कंप्यूटर के कितने भाग होते हैं, ये सारे भागों के बारे में आप याद करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आप टिक लगाएंगे, जालक ऊर्जा किसे होती है, जालक ऊर्जा की परिभाषा और कह सकते हैं क्या कहते हैं ऑफबाउ, ऑफबाउ सिद्धांत के बारे में, इसको आप पढ़ के जाएंगे। एस पी डी ऑर्बिटल में आकार कैसे होते हैं, एस के गोलाकार होता है, डबल नंबर फिर डम्बल, इस प्रकार से होता है। एस पी आर, एस पी और डी ऑर्बिटल का उनके आकार मतलब कि शेप के बारे में पूछा है हमसे, ये याद करके जाएंगे। आयनन विभव किसे कहते हैं, आयनन विभव को आयनन ऊर्जा भी कहते हैं, इसको पढ़ के जाएंगे। और प्रवाहित करने के कारक क्या होते हैं, इसको आप पढ़ के जाएंगे, ठीक है। एस ब्लॉक तत्वों के जैविक कार्य क्या होते हैं, ये मोस्ट इंपोर्टेंट है। एस ब्लॉक एलिमेंट के बारे में आपसे पूछेगा एग्जामर, तो एस ब्लॉक एलिमेंट की स्थिति के बारे में, उसके कार्यों के बारे में ये पढ़ के जाएंगे। दूसरे क्वेश्चन पर टिक लगा लो फटाफट। दूसरे क्वेश्चन पर बॉन्ड एनर्जी, देखिए बंध ऊर्जा जिसे कहते हैं बॉन्ड एनर्जी, इसको आप पढ़ के जाएंगे, मोस्ट इंपोर्टेंट है, ठीक है। Mesomeric effect is most important, ये भी बहुत बार पूछता है एग्जामर आपसे, ठीक है। प्रेरक इफेक्ट क्या होता है, प्रेरक इफेक्ट इसको बारे में देखेंगे, इंडोल इफेक्ट से बोलते हैं प्रभाव, और इलेक्ट्रोमेरिक इफेक्ट इसको देखेंगे, इलेक्ट्रोमेरिक इफेक्ट और मेसोमेरिक इफेक्ट, ये बहुत ज़्यादा पॉपुलर है और ऐसा कोई ईयर नहीं जाता जिसमें ये पूछा नहीं जाता है।
पहले से भी एग्जामर ये इसको बारे में बहुत ज़्यादा पूछ चुका है, तो इसलिए इनको ही उन्होंने सब्जेक्ट मान के रखा है सेमेस्टर में। तो सभी लोगों से कहूँगा कि आप अच्छी तरीके से याद करेंगे। और हाइपर कंजुगेशन मोस्ट इंपोर्टेंट है, इसको आप याद रखना। अति संयुग्मन जिसे कहते हैं, हाइपर कंजुगेशन बहुत ज़्यादा पूछा जाता है, इसको आप पढ़ के जाएंगे, याद करके जाएंगे। ये सारे नोट्स आपको हमारे नोट्स में मिल जाएंगे, बिल्कुल शॉर्ट ट्रिक से आप आसानी से पढ़ जाएंगे, बिल्कुल आसानी से। उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, डाउनलोड कर लेना, केवल ट्वेंटी नाइन रुपीज़ में, उनतीस रुपये में आपको पूरा सेमेस्टर का पूरा मिल जाएगा। उनतीस रुपये में पूरा नोट्स आप डाउनलोड कर जाएंगे, ठीक है। उसके बाद में क्या है, कार्बोकेटाइन की संरचना, इसको आप पढ़ के जाएंगे कार्बोकेटाइन की संरचना के बारे में। और आवेश स्थानांतरण जो होता है उसका संकोचन किस प्रकार से होता है, तो कह सकते हैं जो चार्ज, जो ट्रांसफर कॉम्प्लेक्स होता है उसके बारे में अच्छे तरीके से आप याद करके जाएंगे। उसके बाद में जो वेज, देखिए वेन्स सूत्र के बारे में पढ़ लेना, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है वेन्स सूत्र। और एक पूछता है इलेक्ट्रॉन स्नाही अभिकर्मक और इलेक्ट्रॉन, देखिए इलेक्ट्रॉन स्नाही अभिकर्मक और नाभिक स्नाही अभिकर्मक, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसको आप पढ़ के जाएंगे, ठीक है। उसके बाद में लास्ट में बस इतना ही पढ़ना है, बाकी कुछ नहीं कहूँगा और कुछ पढ़ने के लिए। एक होता है इपीमर क्या होता है, ठीक है, एपीमर्स जिसे बोलते हैं, एपीमर्स क्या होता है इसको पढ़ेंगे। और चेयर एंड बूट जिसे कहते हैं ना, कुर्सी और नौका का समरूपण का जो साइक, जो कह सकते हैं साइक्लोहेक्सेन के रूप में एक साइक्लोहेक्सेन होता है, उसका आपको समरूपण बनाने के लिए पूछता है। दो प्रकार से बनता है, एक तो कुर्सी के आकार का बनता है, एक नौका मतलब कि नाव के आकार का बनता है वोट। तो इन दोनों के लिए साइक्लोहेक्सेन के बारे में अच्छी तरीके से समरूपण बनाने के लिए पूछ लेता है और ये एग्जाम में आता है। बस इतना पढ़ना है, इससे ज़्यादा कुछ नहीं कहूँगा कि एक भी क्वेश्चन आप पढ़ो और 85% लेके आना है। और मैं सभी दोस्तों से कहना चाहूँगा कि हमारे नोट्स को आप डाउनलोड कर लें, जो बिल्कुल शॉर्ट ट्रिक से है, आप अच्छी तरीके से पढ़ लीजिए। ट्वेंटी नाइन रुपये में और क्या लोगे बताओ, ठीक है। और आप फ्री लेना चाहते हैं तो फ्री वाला भी ले सकते हो। पीडीएफ आपको उसको पीडीएफ नहीं मिलेगी, आपको वो ऐप मिलेगा। ऐप जब देखो अब नीचे हमने लिंक दे रखा है ऑल ऐप, उस पर टच करोगे उसके बाद में सभी ऐप हमारे खुल जाएंगे। आप अपने हिसाब से देख लो, उसमें लिखा होगा BSc first semester chemistry paper, इस प्रकार से लिखा होगा और केमिस्ट्री पेपर का नाम होगा और पूरा नोट्स हिंदी एंड इंग्लिश इस प्रकार से लिखा होगा। उस पर टच करो, डाउनलोड कर लो, पढ़ लो। पढ़ना है तो वहाँ से पढ़ सकते हो, और आप किसी कैफ़े में निकलवाना चाहते हो तो भी निकलवा सकते हो। हम दोनों सुविधा आपको देते हैं ताकि आपको कोई प्रॉब्लम ना हो। तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और अपने दोस्तों को शेयर करें। Thank you. बाकी उसके बाद बॉटनी के जो भी छात्र हैं उनके लिए बॉटनी के लिए भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देंगे सेमेस्टर बाय सेमेस्टर। तो सारे छात्रों के लिए हम आपको हर समय हर वक्त आपके लिए उपलब्ध है, कोई भी प्रॉब्लम नहीं होने देंगे। बस Paper Hacker पर आप विश्वास करो, मैं आपसे वादा करता हूं कि आपको फेल करने वाला कोई पैदा नहीं। जाओ, ये मैं बोल रहा हूं। तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Love you, thank you.